हेलो एवरीवन, मैं हूं राकेश, स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इंडिया के सबसे LARGEST SOLAR POWER PLANT के बारे में। इस वीडियो में हम लोग ये समझेंगे कि ये प्लांट जो है इंडिया के कौन से स्टेट में इंस्टॉल किया गया है, कितना मेगावाट्स का प्लांट है, कौन से कंपनी के द्वारा इंस्टॉल किया गया है, कौन सा ईयर में इसको इंस्टॉल किया गया। तो ये तमाम सारे टॉपिक जो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा ताकि आप हर एक पॉइंट को अच्छे से समझ पाएंगे। और मैं आप लोग को जो है यहाँ पर लाइव आप लोग को दिखाने वाला हूँ, गूगल अर्थ के माध्यम से मैं आप लोग को लाइव दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पर जो ये प्लांट कैसा दिख रहा है। सो ओके, तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि ये पावर प्लांट का नाम जो है वो नाम दिया गया है Bhadla solar power plant, V A D H L A, Bhadla solar power plant, जो Rajasthan के डिजर्ट एरिया में इंस्टॉल किया गया है। और ये पूरा प्लांट जो है वो एनटीपीसी के द्वारा इंस्टॉल किया गया है, लगाया गया है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के द्वारा इंस्टॉल किया गया है। और ये पूरे प्लांट का जो कैपेसिटी है वो है 2245 Megawatts का। आप सोच करके देख सकते हैं 2245 Megawatts का solar power plant है। और यहां पर जो है अगर इसका हम एरिया के बारे में बात करें तो टोटल जो है ये 64 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में इसको इंस्टॉल किया गया है। मतलब अगर हम देखेंगे तो 8 किलोमीटर लंबा और 8 किलोमीटर चौड़ा ये पूरा एरिया में जो है मतलब 64 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में इसको इंस्टॉल किया गया है। तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं अपने गूगल अर्थ पे और यहाँ से जो है हम लोग पहले अपने इंडिया को सर्च करेंगे और उसके बाद सर्च करेंगे कि ये पावर प्लांट कहाँ पर है और कैसा दिख रहा है। ओके, तो मैं आ गया हूँ अपने डेस्कटॉप के स्क्रीन पर, थोड़ा मैं इसको जूम कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा इंडिया है और यहाँ पर हर एक स्टेट को यहाँ पर लोकेट किया गया है और सामने में देख पा रहे होंगे जयपुर यहाँ पर लिखा गया है, मतलब ये जो एरिया है ये Rajasthan का एरिया है। ओके, तो यहाँ पर जाकर के सबसे पहले हम लोग यहाँ पर सर्च कर लेते हैं Bhadla solar park गाइज। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ जो है गूगल अर्थ मुझे यहाँ पर लेकर के आ गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। थोड़ा सा मैं इसको स्लाइड कर ले रहा हूं। आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर क्लियरली जो है इसका नाम दिया गया है Bhadla solar park. और यहां पर देखिए इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहां का जितना भी एरिया आप देख पा रहे होंगे, ये पूरा एरिया देख रहे हैं, ये पूरा जो है रेगिस्तान है, जिसको हम लोग बोलते हैं थार का मरुस्थल, वहां पर इसको इंस्टॉल किया गया है। मतलब यहां पर ना आपको एग्रीकल्चर लैंड दिखेगा, ना आपको प्लांट दिखेगा। आप अगर जूम करके देखेंगे ये छोटा छोटा ग्रीन जो पार्ट आपको दिख रहा होगा, ये छोटा छोटा, ये है पेड़ है, मतलब कहीं कहीं पे जो है निकला हुआ है। मतलब ये तो 110% जो है ये अनफर्टाइल लैंड है, जहां पे एग्रीकल्चर नहीं होता है। ये मरुस्थल है, जिसको हम लोग बोलते हैं थार का मरुस्थल, वहां पर इस प्लांट को लगाया गया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए बहुत सारे लोग जो है दुबई घूमने के लिए जाते हैं। अरे भाई हमारे यहाँ पर इतना अच्छा जगह है, दुबई से अच्छा है ये। दुबई में क्या करता है लोग जो है, जो रेत है, रेत के ऊपर स्लाइडिंग करते हैं, तो क्या हमारे Rajasthan में जाकर स्लाइडिंग नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं यार। इतना अच्छा हम लोग को नेचुरल रिसोर्स, नेचुरल चीज़ हम लोग को मिला हुआ है, क्या नहीं है इंडिया में, हर एक चीज़ इंडिया में है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरे मरुस्थल में जो है ये 2245 मेगावाट का सोलर प्लांट लगाया गया है। और यहाँ पर अगर हम टोटल ब्लॉक के बारे में बात करें तो आपको जो है छोटा छोटा यहाँ पर आपको स्विच यार्ड आपको दिख रहा होगा, है तो बहुत बड़ा, लेकिन यहाँ पर आप देखिए ये वाला देख रहे हैं, यहाँ पर एक स्विच यार्ड बना है, पावर हाउस बनाया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है ये पूरा पावर हाउस बनाया गया है। कितना पावर हाउस है, एक पावर हाउस ये आपको दिख गया। दूसरा पावर हाउस जो है आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये वाला पावर हाउस बनाया गया, दूसरा नंबर ये है पावर हाउस। तीसरा मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये आप देखिए L N T solar power यहाँ पर लिखा गया है। मतलब देखिए एनटीपीसी का प्रोजेक्ट है लेकिन एल एन टी लगाती है। मैं ऑलरेडी जो है तमिलनाडु में था तो वहां पर भी मैंने देखा था कि एनटीपीसी का प्रोजेक्ट था, लेकिन उससे जो है काम पूरा ले लेती है एल एन टी और वो इंस्टॉल करवाती है, इसलिए जो यहाँ पर ये चीज़ दिया गया है। मतलब ये पूरे प्लांट जो है एल एन टी के द्वारा लगाया गया है, लेकिन जो मेन इसका क्लाइंट है वो है NTPC, national thermal power corporation, उसके द्वारा जो है पूरे प्लांट ये किया गया है और एल एन टी ने इसको इंस्टॉल किया है, लगाया है। अब यहाँ पर देखिए आपको एक पावर हाउस यहाँ पर दिख पा रहा होगा पूरा, और दूसरा पावर हाउस यहाँ पर दिया गया है। मतलब इसमें जो डिफरेंट ब्लॉक यहाँ पर बनाया गया है। फिर यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर दो पावर हाउस दिख रहा है, ये वाला एक पावर हाउस है, ये पावर हाउस है। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको पावर हाउस दिख रहा होगा। उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं ये भी एक बनाया गया है पावर हाउस यहाँ पर, क्योंकि ये देखिए अब यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर भी है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा जो लाइनिंग में लगा हुआ है ये क्या है, ये सोलर पैनल का टेबल है। आप सोच करके देख सकते हैं कि 64 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया कितना होता है, और इसमें जो है 2245 मेगावाट का सोलर प्लांट इंस्टॉल किया गया है, और वो भी ऐसा लैंड जहां पे हम लोग कुछ भी उप-, उपजा नहीं सकते, कोई भी खेती नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, यहां पर पानी नहीं है, लेकिन यहां पर हम लोग खेती कर सकते हैं, तो वो है सिर्फ और सिर्फ बिजली का खेती जो यहां पर किया जा रहा है, आप देख सकते हैं। और मैं इसे कुछ ढूंढने का प्रयास कर रहा हूं, अगर मिल जाए तो मैं दिखाता हूं आप लोगों को।
आप लोग भी गूगल के सर्च, गूगल पे सर्च कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा। सिर्फ आपको ये नाम याद रख लीजिए लीजिए जो Bhadla solar power plant लिखा हुआ है ना, ये सर्च मारिएगा गूगल पे तो आपको आसानी से वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये सबसे जो है मतलब इंडिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट है, जो एक ही जगह पे इतना बड़ा सोलर प्लांट जो है इंस्टॉल किया गया है। आप देख रहे हैं। आप उसके बाद देखिए, ये तो हो गया। उसके बाद भी अगर आइएगा तो आपको यहाँ पर सोलर प्लांट आपको दिख रहा होगा। ये किसका है? अर्जुन ग्रीन पावर का है। मतलब अलग अलग कंपनी के द्वारा इंस्टॉल किया गया। ये तो सिर्फ Rajasthan का जो है भाई। आप देखिए, मैं इसी चीज में आप लोगों का और, और चीज भी दिखा रहा हूँ। ये किसका, किसके द्वारा लगाया गया है ये पूरे प्लांट? ये Arjun green power private limited के द्वारा यहाँ पर लगाया गया है। ये कितना मेगावाट का है मुझे पता नहीं है, लेकिन उसके बाद अगर और देखेंगे तो आप यहाँ पर देखिए 400 किलोवाट ग्रिड है। और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर यह भी एक और पावर प्लांट जो है यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। ये किसका है? रोहा डेचिम पावर लिमिटेड, मतलब इंडियन कंपनी नहीं लग रहा है, ये सब विदेशी कंपनी लग रहा है, ये सब है। और ये सब जो है आईबीसी सोलर, ये सब द्वारा, मतलब इसमें जो है डिफरेंट कंपनियां हैं जो विदेशों से आकर के यहाँ पर इंस्टॉल की है। आप यहाँ पर देख रहे थे, यहाँ पर भी सोलर पावर प्लांट आपको मिल रहा है। मतलब Rajasthan में जो है, जहाँ पे थार का मरुस्थल है, वहाँ पर जो है हर एक जगह पे लगभग जो है सोलर प्लांट से पूरा कवर कर दिया गया है। वहाँ से जो है आ, हम लोग एग्रीकल्चर तो खेती नहीं कर सकते, लेकिन सोलर प्लांट का खेती ज़रूर कर सकते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 50 मेगावाट का इंस्टॉल किया गया है, ये भी 50 मेगावाट का है। और भी मैं यहाँ पर ढूंढने का प्रयास कर रहा हूँ। आप यहाँ पर देखिए, ये पूरा सोलर प्लांट ही है। ये देखिए पूरा सोलर प्लांट है, देख रहे हैं, पूरा सोलर प्लांट है। ये है A C H M E Cleantech solution के द्वारा यहाँ पर लगाया गया है ये सब प्लांट। और इसका देखिए पावर हाउस यहाँ पर इसको बनाया गया है। थोड़ा सा मैं इसको और जूम करके दिखाता हूँ। देख रहे हैं, ये पूरा जो है पावर हाउस है। यहाँ पर पूरा जो है ट्रांसमिशन केबल यहाँ पर आया हुआ है। और यहाँ पर देख रहे हैं ये पूरा ट्रांसफार्मर इधर यहाँ पर इंस्टॉल किया है। एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर इतना ट्रांसफार्मर यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। ये पूरा जो है ये पावर हाउस है यहाँ पर। उसके बाद अगर आप यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी पावर हाउस यहाँ पर बनाया गया है। यहाँ पर भी देख रहे हैं पावर हाउस यहाँ पर बनाया गया है। तो यहाँ पर देखिए, एक्चुअली Rajasthan में लगाने का मेन मकसद ये भी है कि वहाँ पर जो है एग्रीकल्चर लैंड नहीं है, पानी नहीं है, पानी का बहुत किल्लत है, लोग वहाँ पर सर्वाइव करने में मुश्किल हो रहा है। तो वहाँ पर मतलब कुछ ना कुछ सोर्स होना चाहिए। तो बहुत अच्छा दिमाग लगाया गया गवर्नमेंट के द्वारा। और यहाँ पर जो है जो भी स्थानीय लोग थे, जिसका जिसका लैंड था, ये ज़मीन जो है लीज पर लिया गया। और उसके बाद लीज पर लेने के बाद पूरा ये एरिया को, पूरा डिजर्ट को डिजर्ट को पूरा सोलर प्लांट से ढक दिया गया। तो अब मान लीजिए वहाँ के जो पब्लिक लोग, पब्लिक है, स्थानीय लोग हैं, उनको भी इनकम का स्रोत बन गया और जो प्लांट लगाया उनको भी इनकम का स्रोत बन गया। तो यहाँ पर दोनों फायदा है, पब्लिक को भी फायदा है और गवर्नमेंट को भी फ़ायदा है। देख सकते हैं किस तरह से डिजाइन किया गया है। और ये बीच से देख रहे हैं, ये पूरा रोड है, अंदर अंदर रोड बनाया गया, प्लांट के अंदर है और प्लांट के अंदर जो है रोड बनाया गया है पूरा। और इस रोड के माध्यम से यहाँ पर एक स्विच यार्ड बनाया गया, देख रहे हैं, ये मतलब ये पूरे एरिया का जो करंट आएगा यहाँ पर जाएगा। ये अंदर अंदर रोड बनाया गया है, देख सकते हैं आप कितना खूबसूरत लग रहा है। तो इस प्रकार से जो है Rajasthan में विकास किया जा रहा है। जहाँ पे आप यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर भी एक प्लांट आपको देखने को मिल रहा है, 20 मेगावाट का प्लांट है ये, देख रहे हैं, यहाँ पर भी इंस्टॉल किया गया है। Rajasthan में तो बहुत जगह पे इंस्टॉल किया गया है और बहुत मतलब पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा अगर सोलर प्लांट इंस्टॉल किया गया है तो वो Rajasthan है। Rajasthan में ही सबसे ज़्यादा प्लांट इंस्टॉल किया गया है क्योंकि वहाँ पर जो है लैंड भरपूर मात्रा में अवेलेबल है, क्योंकि वहाँ पर डिजर्ट है, वहाँ पर कुछ है नहीं, खाली रेगिस्तान है वो। तो रेगिस्तान में क्या होगा, कुछ नहीं होगा, उसे अच्छा है कि पूरा प्लांट से भर दो, कम से कम करंट का जनरेशन होगा, है कि नहीं है। ये सब है चीज़ें हैं वहाँ पर। छोटा सा गाँव आपको यहाँ पर दिख पा दिख रहा होगा, ये एक गाँव है, छोटा छोटा घर देख रहे हैं, यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पर दिख रहा है। तो बहुत वहाँ पर जो है इस एरिया में जो पॉपुलेशन भी बहुत कम है। अब देखिए इतना छोटा सा यहाँ पर गांव है और पूरा जगह देख रहे हैं, पूरा लैंड जो है ऐसे ही पड़ा हुआ है। और आने वाले समय में और भी ज़्यादा जो है यहाँ पर देखने को मिलेगा। देख रहे हैं ये पूरा प्लांट है, ये पूरा प्लांट है, पूरा solar power plant है।